है ICLM computer education में। आइए हम बात करते हैं Computer Mouse के बारे में। देखिए, Computer Mouse एक इनपुट डिवाइस है जिसके द्वारा हम कंप्यूटर के अंदर अपने डाटा को इनपुट करते हैं। Computer Mouse एक पॉइंटर डिवाइस है जो जी you I interface यानी ग्राफिक्स यूजर इंटरफेस में उपयोग होने वाली, सबसे अधिक उपयोग होने वाली डिवाइस है। यानी जी you interface में सबसे ज़्यादा उपयोग होने वाली डिवाइस कौन सी है? Mouse है। अब देखिए, Mouse जो होते हैं मुख्यतः आपके तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? कौन कौन से? मैकेनिकल Mouse, ऑप्टिकल Mouse और कार्डलेस Mouse. सबसे पहले हम बात करेंगे मैकेनिकल Mouse की। मैकेनिकल Mouse क्या होता है? मैकेनिकल Mouse और कार्डलेस Mouse. देखिए, मैकेनिकल Mouse क्या होता है? मैकेनिकल Mouse में एक घुड़न बाल लगी होती है, यानी नीचे की तरफ देखिए इसमें दिख रहा है, नीचे की तरफ एक बाल लगा होता है, एक रबड़ की बॉल लगी होती है। जब ये घूर्णन करता है, यानी जब Mouse को घुमाते हैं, जब ये बाल घूमता है, घूमने के बाद जब ये सेंसर को संकेत देता है, उसके आधार पे ये कार्य करता था। यानी इसको चलाने के लिए हमें एक Mouse पैड की ज़रूरत होती थी, यानी किसी समतल जगह पे आसानी से ये नहीं चल सकता था। इसको चलाने के लिए एक Mouse पैड यानी खुदरे पैड की ज़रूरत होती है, जिस पे ये रबड़ रगड़े यानी बाल रगड़े या फंसे और घूमे, तब ये वर्क करता था। दूसरा आता है आपका, दूसरी चीज़ क्या होता था, ये ऑप्टिकल Mouse की तुलना में स्लो संकेत, स्लो संकेत क्यों था कि जब बाल को घूमने में समय लगता था, जब बाल को घूर्णन होने में समय लगेगा तो संकेत भी सेंसर को स्लो जाएगा, यानी गति, इसकी गति आज की Mouse की तुलना में कम होती थी। फिर दूसरा आता है आपका प्रकाशीय Mouse यानी ऑप्टिकल Mouse. इस Mouse में क्या होता है, इस Mouse के अंदर नीचे से जहाँ पे बाल लगी होती थी वहाँ पे एक प्रकाशीय तंतु लगा होता है, यानी ऑब्जेक्ट लगा होता है, जिसके द्वारा क्या होता है, लाइट परिवर्तित होता है, रिफ्लेक्स होता है और उसके द्वारा ही क्या करता है, कंप्यूटर को संकेत भेजता है सेंसर के द्वारा, जिसके द्वारा ये कार्य करता है। जब Mouse को हम घुमाते हैं, Mouse को घुमाने के बाद जब उस कंप्यूटर को इस लाइट के रिफ्लेक्शन का जो सेंसर को संकेत जाता है, उस संकेत के द्वारा कंप्यूटर क्या करता है, वर्क करता है। देखिए इसमें आपको दिख रहा होगा एक चालू Mouse की हमने फोटो लगाई है जो ऑन Mouse है, जिसमें देखिए लाइट चौतरफा जल रही है। यानी जब ये ऑप्टिकल Mouse होता है, ऑप्टिकल Mouse में आप देखते हैं ऐसे उसमें लाइट जलती है। वो कंपनी पे डिपेंड करता है, जिससे बहुत सारे किसी में रेड लाइट, किसी में ग्रीन लाइट, किसी में ब्लू लाइट, ऐसी लाइट होती है जिसके जो जलती रहती हैं जैसे ही कंप्यूटर, इसको हम कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं। अब बात आती है दूसरा कार्डलेस Mouse. कार्डलेस Mouse क्या होता है? कार्डलेस Mouse यानी ऐसा Mouse जो बिना तार से कंप्यूटर के अंदर कनेक्ट करे, जो बिना तार के कनेक्ट करेंगे तब कैसे लगाएंगे, तब उसके लिए एक ट्रांजिस्टर होता है जो कि देखिए बगल में रखा हुआ है, जिसको हम कंप्यूटर के सीपीयू में लगा देते हैं। उसके बाद हम कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं। ये क्या करता है, इलेक्ट्रिको सिग्नल के द्वारा कनेक्ट होता है। किसके द्वारा? इलेक्ट्रिको मैग्नेटिक सिग्नल के द्वारा कंप्यूटर से कनेक्ट होता है और नेटवर्किंग के माध्यम से कार्य करता है। लेकिन जो कार्डलेस Mouse होता है वो ज़्यादा उपयोग में नहीं लिया लोग लेते हैं, क्योंकि पहली बात तो ये महंगा होता है, दूसरी चीज़ क्या होता है कि इसमें बैटरी यानी सेल लगती है और वो बार बार डिस्चार्ज होने का डर हो जाता है। इस वजह से ज़्यादातर लोग कार्डलेस Mouse का उपयोग नहीं करते हैं, क्योंकि इसमें बार बार हमें सेल की बदलने की पड़ती है, यानी अधिक खर्चे रहते हैं। और हम जो वायर Mouse लेते हैं उसमें हमें सेल बदलने की ज़रूरत नहीं होती है, हम डायरेक्ट कंप्यूटर से यूएसबी पोर्ट से या पीएस टू पोर्ट के द्वारा कंप्यूटर से कनेक्ट कर देते हैं और वर्क करते हैं। धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।